नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। केंद्र सरकार ने तमिलनाडु के प्राइवेट सेक्टर के बैंक लक्ष्मी विकास बैंक पर पाबंदी लगा दी है। बैंक के बोर्ड को सुपरसीड कर दिया गया है और निकासी की सीमा 16 दिसंबर तक पच्चीस हजार रुपये फिक्स कर दी गई है। केवल कुछ शर्तों के साथ पच्चीस हजार रुपये से अधिक की निकासी की अनुमति दी गई है, जिसमें इलाज, उच्च शिक्षा, फीस जमा करना, शादी ब्याह शामिल है। आपको बता दें कि इससे पहले यस बैंक और pmc bank को लेकर भी इसी तरह के कदम उठाए गए थे। इससे ग्राहकों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ा था। आपको पिछला साल यानी 2019 याद होगा जब पीएमसी और यस बैंक कैसे सुर्खियां बने थे और कैसे लोगों का पैसा बैंकों में ही रह गया। लोग रोते रहे, पीटते रहे, धरना प्रदर्शन करते रहे कि उन्हें किसी का इलाज कराना है, लेकिन बैंक से पैसे निकालने की इजाज़त नहीं मिली। काफ़ी दिनों तक ये विवाद चला था और अब Lakshmi Vilas Bank की भी वही हालत हो रही है। वित्त मंत्रालय की तरफ से जारी आदेश के मुताबिक Lakshmi Vilas Bank पर एक महीने का Moratorium लगाया गया है, यानी कि पाबंदी 17 नवंबर से 16 नवंबर तक के लिए लागू किया गया है। ये आदेश RBI अधिनियम की धारा 45 के तहत लाया गया है। 31 मार्च 2019 को पीसीए थ्रेशोल्ड के उल्लंघन को देखते हुए बैंक को सितंबर 2019 में prompt corrective action PCA framework के तहत रखा गया था। बैंक ने 30 सितंबर को समाप्त तिमाही के लिए तीन सौ छियानवे करोड़ रुपए का शुद्ध घाटा उठाया था, जो कि गैर निष्पादित परिसंपत्तियों का प्रतिशत चौबीस दशमलव पैंतालीस था। एलवीबी ने पिछली वर्ष की इसी तिमाही में तीन सौ सत्तावन करोड़ रुपए की हानि दर्ज की थी। Lakshmi Vilas Bank के लिए मुश्किलें 2019 में शुरू हो गई थी, जब रिजर्व बैंक ने इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस के साथ मर्जर के इसके प्रस्ताव को खारिज कर दिया था। सितंबर में शेयर होल्डर की ओर से सात डायरेक्टर्स के खिलाफ वोटिंग के बाद रिजर्व बैंक ने नकदी संकट से जूझ रहे प्राइवेट बैंक को चलाने के लिए मीता माखन की अगुवाई में तीन सदस्यों वाली कमेटी का गठन किया था और उस कमेटी ने जो पाया और RBI से जो सिफारिश की उसके आधार पे अब ये कदम उठाया गया है। तो एक महीने के लिए इसके कस्टमर्स की परेशानी बढ़ गई है और उसके बाद फिर क्या फैसला होता है ये देखने वाली बात होगी। लेकिन जिन्होंने इस बैंक में पैसा जमा कर रखा है और उनको कोई बहुत सख्त ज़रूरत है उसके लिए थोड़ी सी सुविधा दी गई है। लेकिन चिंता के बात तो है ही कि एक के बाद एक बैंक जो है संकट में आते जा रहे हैं, डूबते जा रहे हैं। पहले यस और pmc bank और अब Lakshmi Vilas Bank. इस पे हम नज़र बनाए हुए हैं, जैसे कोई अपडेट मिलेगा आपको बताएंगे। आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना।